बच्चों नमस्कार आप सभी का फॉस्ट टर्मिनल के एक्जाम आपके एस्कूल अस्तर पे हो रहा है और हमारे सामने आचुका है गणित का फॉस्ट टर्मिनल एक्जाम क्लास 9 का ओरिजिनल कोशन पेपर तो आईए जानते हैं कि इसका बिल्कुल सही सही जो उत्तर है आखिरिकार इसका उत्तर क्या होगा बहुत ही बड़िया प्रशन पूछा गया है तो फड़ावट से अभी तक वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब ने किया जल्दी से कर दिजिए जिससे कि आपको आट तक आपको अब्जेक्टि पूछा गया है जिसमें से मात्र आपको 50 प्रशन का ही जबाब देना है तो आईए देखते हैं कि कौन-कौन सा प्रशन है और इसका बिल्कुल सही से उत्तर क्या होगा तो साथियो सबसे पहला नमर जो प्रशन है वो प्रशन हम लोगों का क 2.5 की एक हम लोगों का परिमें संक्या हो गया या याब का वैसे संक्या होती है जिसे फीन प्रशन हो पुडा अगर निख्या हो कि पर की बराबर नहीं हो जीरू अगले प्रश्ण की बात करते हैं अगला प्रश्ण पूछा गया है कि पचास कैसी संक्या अब देखो यह बहुती जवरजस्त प्रश्ण पूछा गया है अब देखो पचास की बात करते हैं तो पचास एक परिमे शंक्या हो जागा क्योंकि इसे पचास बटा 6 जो है का 10-9 रूप क्या होगा अब देखो 11 बेटा 6 का 10-9 रूप ग्याद करने के लिए काफी असान तरीका है इसको कैसे ग्याद करता है सबसे पहले आप क्या करो कि 6 में आप 11 से मतलब की भाग दे दो ठीक है तो 6 बार में जाएगा यहाप हो जाएगा सिक्स मतलब करना करना गारा कि 10 बार में जाएगा तो आपे 2 यहां पर 10- graph फिर यहां पर 60-10 बूइस फ्रहेंगे च्के यहां पर सब्सक्राइब 20 बार और 2 20 यहादि-20 हुकिप बार बार प्रोसेस जो है वह आते जा रहा है यानि कि हम लोग क्या रहा है 1.83 आएगा यानि कि अप्सन देखो यह नंबर में दिया गया इसलिए आपको आप्सन नंबर से हो जागा अगला प्रशन कहा रहा है कि रूट 3 का दस्मनौब प्रसार कौन है अब रूट 3 का जो दस पसलिया गया है ट्रशन करना कि अगर यहां पर यहां नहीं रहता तब ही अपसन गलत होता अगे लोगे कि इसके आगे आने वाली भी संक्या होगी, है ना, तो इसलिए ये संक्या कौन होती है, यह होती है, यानि कि इसका बिलकुल जो सही हो, उतर क्या हो जागा, यह डी हो जागा, कि यह भी सही है, यह भी सही, यह भी सही है, ओके, अगला देखो, अगला प्रश्ण हम लो आप्सन नमर जो ए दियागे वो ए नमर हम लोग का बिलकुल राइड जबाब है अगला प्रशन हम लोग को सांति हो कह रहा है यहां पे बहुत बढ़ी हा प्रशन है और प्रशन है कि आपरिमे संक्या का दसमलोग प्रसार इनमें से कौन सा होता है आपरिमे संक्या का देखो अपरिमे का दसमलोग प्रसार के अदि हम बात करते हैं तो बिलकुल ही इसका सही जबाब जो हो जागा वो अप्सन सी हो जागा कि असांत अनावर्ती होता है यानि का अप्सन अपका सी हो जागा अभी तक वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब नहीं के जल्दी से क पूछ रहा है असांत अवर्ती का मतला हो गया कि वह संख्याय दो यानि कि बार बार रिपीट होनी चाहिए तो देखो यहां परिमे पिटी करना यह आपका परिमे होगा अप्सन भी होगी अगला प्रशन पूछा गया कि दो पुडांकों के बीच कितने पुडांक नहीं हो दो पूछ पुडांक नहीं हो सकते हैँ यानि अप्सन हम लोगा सी हो जागा अगला परशन है कि यहां पर की कौन सबसे चोटा संख्या यहां पे क्या चीज़ है यहां परिवार है अब देखो सबसे चोटा अब देखो इस Christopher में तोड़ी सी मुझी confusion बना हुए हमें सब्सक्राइब करते हैं अगले प्रस्ट के और बात करते हैं अगला प्रस्ट नहीं होता है तो साथियों जो परतियेक पुडांक होता है वो ध्यान देना वो परिमे भी होता है परकिर्द भी संग्या होता है पूर्णे पर संग्या होता है यानि कि इन में सब्सक्राइब हो जाएगा अगला देखो अगला करें कि बहुपद 2X स्कुर प्लस 5XQ प्लस 6 का घात क्या हो अब देखो साथियों घात वो होता है जो सबसे ज़्यादा पावर के रूप में जिरो होता है यानि कि उसका घात ही नहीं होता है उप्सन क्या हो जागा तो आपका A नंबर हो जागा अगला है कि रैखिक बहुपद का घात क्या होता है तो आपको बार बार हम बताते रहते हैं कि सर रैखिक बहुपद का घात होता है वो क्या होता है याद करकर आखना वो आपका होती है पूरे होती है यानि आपका बी हो जागा अगला प्रश्ण आपका बी हो जागा अगला प्रश्ण नम्बर के बहुपत के सुन्यकों की संक्या किसके बराबर होती है तो बहुपतों में जो सुन्यकों की संक्या होती है बहुपत के घात के बराबर होती है यानि के option आपका हो जागा बी number बिल्कुल ही सही जबाब अगला प्रस्ट ने पूछ दिया गया है आप सभी से कि बहुपद 2xq plus 5x square plus 3 में x square का गुणाग यानि x square का गुणाग कहने का मतलब हो गया कि x square में किस संक्या से गुणाग क्या गया है तो देखो तो x square किस से गुणाग क्या है 5 से यानि कि 5 आपका जो होगा वह सही जबाब हो जागा अगला देखो इनमें बहुपद कौन है अब देखो बहुपद वह होता है जिसका चर कखात क्या हो धनात्मक होनी चाहिए अब प्रशने कहा रहा है कि इनमें बहुपद कौन नहीं है अब देखो यहां पर बहुपद कौन नहीं है यहां पर आपको जो यहां पर option दिया गया है चार option में से इस चार option से आपको बदा नहीं है तो देखना ध्यान से यह भी आपका बहुपद है यह अपका बहुपद है य अगला प्रस्ट हमें कि यो ओर थिक्कत किसी पर किरी परशानी नहीं थो चैनल को सबस्कायبة करिए ङुलायक करिए आपके लिए बैस्तर से बैस्तर हम कर सकें अगला प्रश्ण देखो यहां पर कहा रहा है कि 21 नंबर कि X कि 2x-6 का सुनिया क्या होगा आप देखो सुनिया ग्याद करने के लिए कई बरबाता है कोई भी कुश्ण देखो टू एकस माइनस में दोधर जागा प्लस मोह जागा तो एक्स ब्रबब तीन आ जागा यानि कि देखो तीन का है तो यहां पर दोको ऑप्सन नंबर सी में है सी प्रकारograph के होते देखो आमतोर पर वहपत करते थी बात करते हैं जैसे एक खात वाली भात होते हैं इसका अनुसार इसका option number A हो सकती है लेकिन ऐसा question नहीं देनी चाहिए उसे कोई नहीं चलो अगला प्रशन कहा रहा है कि 5X square का बीजातिये पद इनमें से कौन है अब देखो बीजातिये पद यहां पतानी है 24 नुमर प्रशन अब देखो बीजातिये पद का मतलब हो गया कि X square के रूप में कौन जो है वो नहीं दिया गया है तो देखो option number B में यहां पे 5X है वाकि सब में तो 1 square ही है तीशली हो जागा करें कि अगला question कि नियामक का दूसरा नम क्या होता है अब देखो जो नियामक होता है नियामक का दूसरा नम क्साति हो निर्दसांक होता है क्या निका option क्या हो जागा अगला प्रशन के रहा है 16 number कि तल में किसी बिंदू के कितने निर्दसांक होते है तो तल में किसी बिंदू के अगर के हम लोग y कहते है यह mains Y होता है यह x होता है यह yahoo इंग कितने बराबर भागों माड़ता हू요 यह चार बराबर भागों में बाप्षिक स्या मॡ़ous हो जागा हम लोग 4 हो जागा। c number अगला प्रश्चने का थार्षिर कारतीये तल में उर्धवार्धर एका को क्या कहते है तो देखो उर्धवार्धर एका को हम लोग Y अक्ष कहते है यानि कि option हम लोग को क्या हो जागा तो sir B number हम लोग का बिल्कुल ही सई जबाब हो जागा ठीक है अगला देखो कहारा कि X अक्ष क्या कहलाता है तो जो X, अक्ष है pool, पर भूछ कहते हैं, लोग बहुज कह रता है, मुझे बहुज को प्रयूई कहते हैcessor, हुण को बहुज कहते हैं, Y, X को कोटी कहते हैं, यह ध्यान रखना, करैं कि कोटी सिख इन में से किसका मान है, यह नाम है, कोटी इसमें से किसका नाम है, आपको यह बता ना, अभी आपको आपको अमने समझाया और बताया, देखो तो कोटी को क्या कहते है, हम लोग Y क्या कहते है, यानि option क्या हो जागा, B number, अगला कहरा है कि इनमें से किसकी लंबाई नहीं होती है, तो देखो बिंदू इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, तीर का सिंबल नहीं दिया गया होता है, इस तरीके से बिंदू रहता है, यह आपका रेखा घंड होता है, ठीक है, चलो, अगला प्रशन केरा है, इसमें किसकी लंबाई सबसे अधिक होती है, आप देखो, इसमें से बिंदू की, कीरण की, या फिरेखा, खंड की, या फिरेखा की, तो देखो न, दियान से, 34 नमर का जबाब हो जागा, option number D, क्योंकि इस यह जो रेखा होती है, यह दोनों बढ़ सकता है, यानि कि यह लीमिट नहीं है इसका, यह अधिक हो सकती है, सबसे अधिक हो जाएगा, ठीक है, अगला प्रशन की, यूकलीड की कितनी अभिधारणाये हैं, तो जो यूकलीड जी है, उनकी लगभग जो है, वो पांच ओधारणाये हैं, यानि option क्या हो जाग बिलकुली सही जवाब, अगले देखो, अगला प्रशन लोगों का कहा रहा है, यहां पे, चार्टिश नमबर, कि इनमें कौन बराबर होते हैं, बराबर, इसमें बराबर कौन होते हैं, तो साथी समकोन, सभी निउनकोन, सभी अधिकोन, या पे सभी बिरिद्दुकोन, तो कि दो कोटी पूरक कोड़ों का योग क्या होता है या योग क्या होता है देखो कोटी पूरक तो कोटी पूरक का साथ ही होता है 90 डिगरी यह ध्यान दे करके रखना यानि ऑप्सन हो जागा सर C नंबर अगला है हम सभी का कि दो सम पूरक कोड़ों का योग क्या होता है 100 C बर आपका सही जवाब होगा इसी तरीके से एकले कोशन के और चर्चा करते हैं अगला प्रस्न कहा है कि तल में किसी बिंदु पर कुल कितने संकोड बनते हैं तो वो साथ वो संकोड बनते हैं आप सभी के लगभग 4 बनते हैं ठीक है option आपका B अगला प्रस्न लोगों का कहा धियान देना प्रसने कि दो समनानतर रेखा एंकितने बिंदु पर पर्थिषेद करते हैं दो भाई साहब दो जब समनानतर रेखां हैं इस टरीके से तो यह कहीं पर्तिषेद ही नहीं करेगी यानि कि यह 0 होगा अप्स्वन क्या होगा एह नंबर होगा चलो आगे बत करते हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब लाइक ने किया जल्दी से वाड़ावट से कर दो और कमेंट करके बताओ कि क्लास कैसा लग रहा है आपको वीडियो समझ में आरा नहीं आरा है क्योंकि आज पेपर को ले करके साल कर रहा है डिजिटल ले करके नहीं कर रहा है ताकि अगला प्रशनल लोगों का कह रहा है कि यहां पे संपूरा कोड़ा आपको हम समया रहा है अगला प्रशनल कह रहा है कि तिर्भूज का छेत्रफल आधार और उचाई के गुड़नफल का कितना गुणा होता है देखो त्रिभूज का जो शेत्रफल होता आधार और उचाई के एक बटा दो गुणा होता है यानि का ओप्सन नमर क्या हो जागा ए नमबर हो जागा अगले प्रशन के यह बाद करते देखो अगला प्रशन कह है यहाँ पे हैं ध्यान देना चोवालिश नवा प्रश्ण है कि संभाहु त्रिभुज का छेत्रफल रूट थिरी गुणे भुजा स्क्वार का कितना गुणा होता है यह तो काफी इजी कोशन है आप सभी बचा सकते हैं ति यह होता है वन बटा फोर गुणा होता है यह जलो रूट थी बटा फोर गुणे भुजा इसकर होता है ठीक है इस चीई को थोड़ा साबको कंफ्यूज किया जा रहा है अगले बच्छट की बात करते हैं को हिरोन का सुत्र का छेत्रफल निकालने चेत्रफल निकालता है वीत बर्ग त्रिभूज या कि तो आप सभी जानते हैं कि इससे आपको निकलता है किसका निकलता है सांतियू फड़ा बड़ से नीचे कमेंड के बताओ कि यह त्रिभूज का निकलता है यानि आपका C नंबर हो जागा अगला है कि त्रिभूज का चेत्रपल रूट S into S minus A into S minus B into S minus C में S क्या होता है तो S ज चेत्रपल क्या होगा अब दोको त्रिभूज का चेत्रपल या option C नंबर नहीं दिया गया तो हला कि रूट इसका क्या हो जागा सर्थिरी हो जाएगा यानि option हो जागा इसका C नंबर ठीक है चलो आगे बात करते हैं अगला प्रश्ण के रहा है कि संभाहू त्रिभूज का ए नंबर ठीक है चलो अगला प्रश्ण के एक त्रिभूज का चेत्रपल एक सो पचास सेंटेमीटर स्क्वार है और उसके उचाई पचास सेंटेमीटर है तो उसका अधार क्या होगा अगर इस तरीके से कोशन दे देखो ध्यान से क्या होता हम लोग का एक बट्टा दो अब देखो 15 1 में B में 15 से गुणा करका तो 15 B हो जागा 15 B बट्टा क्या अतना हो जागा 2 आए हो जागा 150 इसके नीचे कुछ निया वान लगा देंगे तिरिये गुणा करेंगे अब लोग दो यहां पिसलिम सल्ब नहीं करेंगे ताकि एस पेस नहीं भच रहा है ठीक है अ अब देखो अब B बराबर क्या हो जागा सर कटादो 300 में भाग देदो 15 से तो यहां पे हो जागा 20 25 अधार का बैलूंज और B हो जागा ठीक है चलो अगला प्रस्ट नहीं किया पचास नमर के अधार कुणा चाही से किसका चर्थपर प्रास होता है तो आप सभी जानते कि आयत का जो शेत्रफल होता है वो अधायर गुणा कुछ आगे होता है इसमें ज्यादा कोछ पेपर सिंपल है इसको उसने किया गया है बस इसमें आपको सिंपल सा बस फर्मूला के टाइप से ही कोशन पूछा गया है अगला प्रस्ण कहा रहा है हम सोईगा कि संच सम्नांतर चत्रभूज का अधार अगर भी है और उचाई हो तो उसका चत्रफल क्या होता है वो अधार गुणे उचाई होता है बट यहां पर कहीं दिया नहीं है इसमें से ऑप्सन नमबर आपका डी होगा चलो अगला है कि एक सम सश्ट भूज की भूजा अगर चार सेंट अब भूजा का बने कितना दे है चार को सुल्ला होगा आप चार सग्साद आ चार से को का सुल्ला होता है नि suspect एकमका चौँ करना कुछ को स्याहिए यर्या थी से उनसे इसमें से इसका घड़ा आपको को बदा देना है बस लंबाई की मतलब यह ही समझू समंगे तो यहां पर क्या होगा सर पंद्रा के बीच कि हैं थेखो इसमें से क्या करो अधिक्ता मैं से नियुंतम घटा तो यानि कि 15 पचीस की बीच के अंतर कितना यानि कि 25 में से 15 घटाएंगे कितना बचेगा सर्थ 10 बचेगा यानि कि अगे बढ़ते हैं अभी तक वीडियो को लाइक और चनल को सबस्क्राइब नेगे जल्दी सकरिए अब काफी कभी कोशन बचा हुआ है फिर आपको सब्जेक्टिवी कोशन दिखा देते हैं कि कौन-कौन सा कोशन है अगला प्रस्ट करके अंती ब्यापी बीदी में बर्ग अ 11 से 20 की लंबाई क्या होती है अंती ब्यापी अगर अंती ब्यापी में पूछता है तो क्या करते हैं इन दूनों की बीच के पहले अंतर निकालते है और उसमें वन जोड लेते हैं तो 11 और 20 में अंतर कितना का 9 का है 9 में जोड देंगे हो जागा 10 यानि ऑप्सन होगा 1 यहां पर मादे दिया नहीं है दूसरा नाम पूछ रहा है तो थोड़ी सी confusion बना हुआ है ठीक है तो इसको हम छोड़ते हैं और आप लोग अगर पता दो बता देजागा नहीं तो इसका अपसन आपका D ही होगा इनमें से कोई नहीं अगला प्रस्निगर एक से 10 ग्यारा से 20 21 से 30 किस प्रकार का बरगां तरल आप दियां से देखोगे एक से 10 है और 10 की बाद 10 20 नहीं है यह 11 है यानि कि यह अंती भ्यापी है क्या है देखो एक के बाद 10 है 10 में 1 जोड़ है तो 11 आया है फिर 11 से 20 है 20 में 1 जोड़ है तो इस तरीके से आपका है तो यह हो जाएगा अगला प्रस्टन कहा रहा है कि आकड़े आठ कमा बारा कमा अठारा कमा तीन कमा दास कमा इकिस का परिसर क्या आपका अब लेगो लाश्ट कोशन अभी तक आप चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये जल्दी से करिएगा वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में सात्यों मे इस पर में देख सकती है पांच कितनी बार है दो बार है आठ कितनी बार एक बार है दो कितनी बार है यानि कि तीन सबसे ज्यादा बार है इसलिए अपका तीन आपका बिल्कु सही जबा हो जागा अब इस पेपर में देख सकते हो इसका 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 पीडिये फुगरा भी मिलेगा तो ध्यान देना द अगर इसका सब्जेक्टिव चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट करूँ जितना ज्यादा कमेंट आएगा लाइक आगा मैं जल्दी से बना दूँगा ठीक है चलो तो जल्दी से यह देख सकते हो साथ ही हो यह आपका कोशन कितना जवरदस्त और जवाब कोशन पूछा गया ह फड़ावट से हाना इसको फड़ावट से कर लो ओके साथ यह तो जल्दी से अगले वाले नेक्ट वीडियो में तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दिए इसी तरीके से सभी पेपर के साथ वैसे तो बहुत सारे पेपर जो आपका बीच चुका है सानात हो चुका है हम द